मध्य प्रदेश के खरगोन में नाबालिग के साथ हुए गैंगरेप के आरोप में चौथे दिन भी पुलिस को कोई सुराग नहीं मिला। आईजी इंदौर ने आरोपियों पर इनाम राशि दस हजार से बढ़ाकर बीस हजार कर दी है। दोगुनी राशि के साथ भी डायल हंड्रेड के लापरवाह कांस्टेबल को सस्पेंड कर दिया गया है। ग्रामीणों ने शिकायत की थी कि घटना के दौरान सूचना देने के बाद भी डायल हंड्रेड प्रभारी कांस्टेबल दो घंटे बाद वहां पहुंचे थे। खरगोन जिले के झिरनिया थाना क्षेत्र के मारूगढ़ में नाबालिग के साथ हुए गैंगरेप के चौथे दिन भी पुलिस के हाथ खाली है। आईजी इंदौर योगेश देशमुख ने झिरनिया के मारूगढ़ पहुंचने के बाद संपूर्ण जानकारी ली। ग्रामीणों की शिकायत की जांच में डायल हंड्रेड के आरक्षक बलवीर यादव की लापरवाही सामने आने पर आईजी ने कांस्टेबल को सस्पेंड कर दिया। अफसरों का मानना था कि यदि डायल हंड्रेड आरक्षक बलवीर समय पर पहुंच जाता तो आरोपियों का पीछा कर उन्हें पकड़ा जा सकता था। साथ ही आईजी योगेश देशमुख ने आरोपियों को पकड़ने पर घोषित किए इनाम की राशि दस हजार से बढ़ाकर बीस हजार कर दी है।